हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई रॉकिंग सपोर्ट योटूब चैनल इस वीडियो पे आज हम लोग डिसकस करेंगे पीएचपी भर्षन को कैसे चेंज करना है होस्टिंगर पे ठीक है, ओके तो चलो स्टार्ट करते तो पहले हम लोग ब्राउजर उपेन करके होस्टिंगर का वेबसाइट उपेन कर लेंगे देन होस्टिंगर एकाउन पे लॉगिंग करेंगे ओके लॉगिंग हो गिया, ठीक है, यह हो गिया होस्टिंगर का होम पेज ठीक है यहां पर देखो hosting section के अंदर मैंने premium web hosting purchase किया ठीक है then right side पे एक manageable के button दिख रहा है इस manage button को पर click करना है then left side पे देखो यहां पर एक website का name दिख रहा है और एक background है ठीक है और यहां पर यहां पर देखो 4 website मैंने यहां पर add करके रखे अभी हम लोग bishash enterprise.in बोल के जो website है इसका php version change करेंगे ठीक है इसको select करना है जो domain का php version आप change करना चाते हो उस domain को select करना है ठीक है थोड़ा down करना है advanced tab को expand करना है और यहां पर देखो php info के उपर click करेंगे अभी php version कौन सा है latest version is bishash enterprise में कौन सा php version ripple set हुआ है और यहां पर दिख रहा है php version 7.4.33 ठीक है अभी हम लोग इसको update करेंगे change करेंगे ठीक है 8.2 something to 8.2 लेके जाएंगे ठीक है दिन फिर से लेब साइट पर लेब साइट बर पर आपको advance के अंदर मिलेगा php configuration इस link को पर click करना है यहां पर php version के अंदर देखो यहां पर list of php version यहां पर दिख रहा है अभी हम लोग चलो php 8.3 को select करेंगे ठीक है दिन update बटन को पर click करेंगे यहां पर confirm बटन को पर click करना है तो देखिए यहां पर php version update successfully दिख रहा है ठीक है अभी हम लोग चेक करेंगे चेंज हुआ क्या नहीं हो ठीक है तो फिर से लेफ साइट पर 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 आपको मिलेगा php info इस link को पर click करना है और यहां पर अभी हम लोग चलो चेक करेंगे देखो यहां पर php 8.3.2 यहां पर शो कर रहा है ओके थैंक्यू टाटा बाइबाइबाइबाइब स्टे होम स्टे सेफ